Welcome to Shreejifood. आज हम बनाएंगे dal bati. dal bati की बाटी तीन तरह से बनती है, एक बॉईल करके, एक डायरेक्ट उसे रोस्ट करके और तीसरा फ्राई करके। आज हम जो bafla bati होती है, जो बॉईल करके बाटी बनाई जाती है, वो आज हम बनाएंगे, जो टेस्ट में बहुत ही अच्छी लगती है। तो चलिए इसे किस तरह से बनाना है वो हम देख लेते हैं। हर रोज़ इस तरह की नई नई रेसिपी सीखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बाजू में दिए गए इस बेल आइकॉन पे क्लिक कर दे ताकि मेरे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है उनका धन्यवाद। बाटी बनाने के लिए ये मैंने 2 cup गेहूं का आटा लिया है, उसमें 1/4 cup हम sooji ऐड करेंगे। नमक और बेकिंग सोडा मैंने मिक्स कर दिया था, वो ऐड किया है। थोड़ी सी अजवाइन, 1/4 cup oil ऐड करेंगे। ingredients की पूरी डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अब उसमें हल्का गुनगुना पानी ऐड करके हम इसका आटा लगाएंगे। पानी धीरे-धीरे ऐड करना है ताकि आटा ज़्यादा सॉफ्ट ना हो जाए। इस तरह से पराठे से थोड़ा सॉफ्ट आटा लगाना है। oil लेके इसे मसल लेंगे। अब इसे ढककर 20 मिनट के लिए हम रहने देंगे। 20 मिनट के बाद आटे को फिर से एक बार मसल लेना है। अब इसमें से बाटी बनानी है तो थोड़ा इस तरह से लोया बना ले और इस तरह से गोल बनाने के बाद इस तरह से आपको क्रॉस जैसा निशान बनाना है। अगर इस तरह से आपको बाटी बनाना नहीं आता तो सिंपल इस तरह से गोल बना के बीच में आप एक होल जैसा भी बना सकते हैं या सिंपल ऐसे भी रख सकते हैं। इससे बाटी में लेयर बनेगी और वो अच्छी तरह से पक जाती है। तो इस तरह से बाटी बनानी है। मैंने एक बर्तन में पानी गर्म करने के लिए रख दिया है जिसमें हम बाटी को बॉईल करेंगे। पानी उबलने लगा है तो बाटी इसमें ऐड कर देंगे। बाटी ऐड करने के बाद एक बार इसे चला लेना है ताकि वो नीचे चिपक ना जाए। मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसे बॉईल करना है और साथ में थोड़ा oil भी ऐड कर दे। 12 मिनट मैंने इसे बॉईल किया है, ये अच्छी तरह से बॉईल हो चुकी है। इसे निकाल लेंगे। जब इसका ऊपर का लेयर ड्राई हो जाए उसके बाद इसे बेकिंग ट्रे में ले लेंगे। अब हम इसे ओवन में बेक कर लेंगे।
तो ओवन को मैंने पहले ही प्रीहीट कर लिया था। इसे 220 टेम्परेचर पे हमें प्रीहीट करना है और बाटी को भी 220 टेम्परेचर पे हमें बेक करना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन हो जाए। ये मैंने दाल बनाने के लिए मिक्स दाल ली है, जिसकी पूरी डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसे धोकर आधा घंटा भिगो के रख दे। आधे घंटे के बाद हम इसे कुकर में ऐड कर देंगे। दो कप जितना पानी ऐड करेंगे, थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी हल्दी ऐड करेंगे। इसे मिक्स कर ले और इसका ढक्कन बंद करके मीडियम फ्लेम पे हम इसकी चार से पाँच विसल कर लेंगे। दाल अच्छी तरह से बॉईल हो चुकी है, इसे एक बर्तन में ले लेंगे। मैंने दाल एक बर्तन में ले ली है और इसका तड़का लगाने के लिए मैंने दो टेबलस्पून घी गरम करने के लिए रखा है। इसमें जीरा ऐड करेंगे। कटी हुई हरी मिर्च, लहसुन ऐड करना है तो वो भी आप काट के इसके साथ ही ऐड कर दे। वो आप सात से आठ कली ले। थोड़ी सी हल्दी ऐड करेंगे, थोड़ी सी हींग, इसे मिक्स कर ले। जो लोग लहसुन खाते हो वो लहसुन और उसके बाद अब प्याज ऐड करें। अभी मैं प्याज नहीं ऐड कर रही हूँ तो मैं डायरेक्ट टमाटर ऐड करूँगी। अगर प्याज लेना है तो दो मीडियम साइज़ के प्याज आप ले सकते हैं और उसके बाद आप टमाटर ऐड करें। डेढ़ टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और एक टेबलस्पून काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। थोड़ा सा और नमक ऐड कर दे और इसे मिक्स कर ले। टमाटर थोड़े सॉफ्ट हो चुके हैं तो अब ये तड़का हम दाल में ऐड कर देंगे और दाल में आप ज़रूरत के हिसाब से पानी ऐड कर सकते हैं। तड़के को एक बार मिक्स कर ले। अब इसमें कटा हुआ हरा धनिया ऐड करके मिक्स कर लेंगे। दाल रेडी है, गैस बंद कर देंगे और इसे एक बाउल में ले लेंगे। दाल को मैंने एक बाउल में ले लिया है और बाटी भी अच्छी गोल्डन ब्राउन और अच्छी तरह से पक चुकी है। इसे बेक करने में मुझे 22 मिनट जैसा टाइम लगा है तो इस तरह की क्रिस्पी एकदम आपको बेक करनी है। चाहे तो आप गैस पर भी या तंदूर में भी इसे बेक कर सकते हैं, सेम इसी तरह से आपको इसे बेक करना है। अब इसकी चटनी बनाएंगे। चटनी के बगैर दाल बाटी अच्छी नहीं लगती, तो मैंने 10 से 15 लाल मिर्च को गर्म पानी में भिगो के रखा था, वो ऐड करेंगे। एक छोटा सा टमाटर और थोड़ा नमक ऐड करेंगे। जो लहसुन खाते हैं वो सात से आठ कली इतनी क्वांटिटी में लहसुन ऐड करें और उसके बाद इसे क्रश करें।
ये क्रश हो चुका है। एक टेबलस्पून oil मैंने गरम करने के लिए रखा है। oil थोड़ा सा ही गरम हो जाए, उसके बाद जो पेस्ट हमने बनाया है वो ऐड कर देंगे। अब इसे मीडियम फ्लेम पे हमें पकाना है। एक टीस्पून जितना काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे ताकि चटनी का कलर एकदम लाल हो। इसे चलाते रहना है। पाँच से सात मिनट के बाद टमाटर पक जाएंगे और oil इस तरह से अलग होने लगेगा, तब ये चटनी रेडी हो जाएगी। तो अब हम गैस बंद कर देंगे। अब हमारी dal bati सर्विंग के लिए रेडी है। बाटी को आप डायरेक्ट घी में भी डुबा के सर्व कर सकते हो। अभी मैंने ऐसा नहीं किया, इसलिए मैंने घी साथ में सर्व किया है और साथ में हमने जो लाल चटनी बनाई वो और दाल, इसके साथ मैंने dal bati को सर्व किया है। ये dal bati टेस्ट में बहुत ही अच्छी लगती है, तो आप भी एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद है आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी। इसी तरह की और रेसिपी सीखने के लिए मेरे चैनल को subscribe करना ना भूलें।